कि इसमें देखो finding the domain of function, इस फंक्शन का क्या निकालना है, डोमेन निकालना है। आपको पता हो तो ये रेशनल फंक्शन है, रेशनल फंक्शन की एक कंडीशन है कि ये दोनों तो पॉलिनोमियल है, ये बात तो आ गई, यानी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। फिर इसमें एक कंडीशन थी कि जो ये नीचे वाला होता है ना, ये क्या होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, इसलिए ये वाली कंडीशन ही इसके डोम, क्योंकि ये are to are he define होता है, पॉलिनोमियल फंक्शन है ना दोनों, तो are to are होगा, बट ये वाला फंक्शन है ना ये आपका, ये आपका जीरो नहीं होना चाहिए, बस ये बात है, ठीक है, इसको जीरो नहीं होना है। तो देखते हैं भाई डोमेन, और आपको पता है डोमेन क्या होता है, डोमेन वो पॉइंट होता है, यानी कि वो पॉइंट्स के कलेक्शन होते हैं जहाँ पे फंक्शन को डिफाइन होना पड़ता है, यानी कि वो अनडिफाइन नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ से क्या है भाई, ठीक है, यहाँ पे आओ, तो यहाँ से क्या है भाई, फंक्शन है, फंक्शन में देखो क्या है कि ए कितना है, यहाँ पे फंक्शन अपने को गिवन है भाई, फंक्शन है वो क्या है आपका एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स प्लस का फाइव और नीचे कितना है एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव प्लस का फोर। अब यहाँ से इसकी डोमेन है वो देखो क्या होने वाली है, तो ये जो नीचे वाला है ना ये कि ये देखिएगा F X is rational function, ठीक है, ये एक रेशनल फंक्शन है, तो F X is define, define कब होगा, इफ क्या होगा, ये आपका जो नीचे वाला जो पार्ट है ना, ये कौन सा एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का फोर है, वो does not equal to zero होना चाहिए, ठीक है। आर में से वो सारे पॉइंट हट जाएंगे इसमें, क्योंकि ये देखोगे तो ये क्या है, एक पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल में क्या होती है, उसकी डोमेन क्या होती है, आर होती है, बट ये नीचे आ रहा है, इसका मतलब ये जीरो नहीं होना चाहिए, उसको हम हटा देंगे वहां से, ठीक है। तो यही बात। अब देखो यहाँ से कि एक्स स्क्वायर इसको सोल्व कर लो पहले, फाइव एक्स ये तो सोल्व किया हुआ है ना आपका, इसको सोल्व करो तो आर स्क्वायर चाहे डज नॉट इक्वल लगा के सोल्व कर लो, एक ही बात है। यहाँ से देखो इसको मल्टीप्लाई कराओ तो फैक्टर कर लो, यहाँ से फोर एक्स माइनस का एक्स प्लस का फोर, तो यहाँ से क्या आएगा एक्स, एक्स माइनस का four minus one x minus और ये does not equal to zero, तो यहाँ से देखो एक्स माइनस का और ये आया एक्स और ये आया एक्स माइनस, इसका मतलब देखो एक्स की वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, एक्स की वैल्यू वन और फोर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब इसकी जो डोमेन आएगी वो आएगी भाई डोमेन क्या आएगी, आर में से ये पॉइंट हटा दो आप, तो ये वाले दोनों, तो ये इसकी क्या हो जाएगी, डोमेन आ जाएगी। समझ में आएगी बात? यानी जब भी आपको ये रेशनल फंक्शन हो तो हमने वहाँ पे लिखा था कि ये जो नीचे वाला फंक्शन होता है वो does not equal to zero होता है, ठीक है। ये are to are he define होता है, बट ये वाले पॉइंट्स उस आर में से हट जाने चाहिए, तभी ये फंक्शन क्या होगा, डिफाइन होगा।